हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का Samachar Pulse चैनल पे। देख लेते हैं कौन-कौन से न्यूज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका से आने वाले न्यूज़ की। यूएसए में इंडियन स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा पैनिक सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है because लगातार विद इन अ मंथ और I can say within a week जो है सिक्स स्टूडेंट्स की वहाँ पे डेथ हो चुकी है और लास्टली एक पर्सन बच गए, मतलब उनके ऊपर भी अटैक किया गया। जैसा कि उनके द्वारा जानकारी दी गई, बहुत ही ज़्यादा मतलब भयानक तरीके से उनके ऊपर आक्रमण किया गया और जो उनका सेलफोन था छीन लिया गया, राइट। और उनकी फैमिली को इसके बारे में जब जानकारी लगी तो उन्होंने जो है हमारी जो मिनिस्ट्री है, राइट, जो हमारी एमईए है, मिनिस्ट्री ऑफ हमारी एक्सटर्नल अफेयर है, तो उनके साथ संपर्क करके ये इन्फॉर्मेशन साझा किया। बट ये बहुत ही डरावनी और हम कह सकते हैं बैड न्यूज़ है यूएसए से, because lots of Indian students जो होते हैं वहाँ पे रहते हैं, पढ़ते हैं, जॉब करते हैं, राइट। तो ये उनकी Economy के लिए भी उतना ही अच्छा है जितने हमारी Economy के लिए अच्छा है, राइट। नाउ यहाँ पे हम देखेंगे कि जो मतलब बहुत ही हाईली क्लास्ड, जिनके पास हाई प्रोफेशन प्रोफेशनल डिग्री है और जो अपनी डिग्री कंप्लीट कर चुके फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, उनको मतलब बहुत ही संदिग्ध तरीके से उनकी मृत्यु हुई है। कोई पार्क में, में किसी की डेथ हो गई है और किसी की जो डेथ हुई है ऐसी हुई है, मतलब बहुत ही ब्रूटली अटैक किया गया है। फिफ्टी टाइम्स जो है मतलब जो है उस डेड बॉडी पे वॉर किया गया है। तो इस तरह से बहुत ही ख़तरनाक तरीके से हम कह सकते हैं इंडियन स्टूडेंट्स को यूएसए में टारगेट किया जा रहा है। नाउ हमें देखना चाहिए कि इंडिया का क्या स्टेप होगा इस पर, because इससे बहुत ही ज़्यादा एक गलत मैसेज सर्कुलेट होगा वर्ल्ड वाइड इंडिया के अंदर और यूएसए के अंदर। चूँकि यूएसए में इलेक्शंस है तो वहाँ का माहौल जो है वो अलग-अलग पार्टियों के द्वारा अलग-अलग तरीके से जो है वो बनाया जा रहा है, राइट। तो यहाँ पे हम देखेंगे क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ही हमने देखा था कि यूएसए की जो यूएसए के जो फॉरेन मिनिस्टर थे उन्होंने अपने यूएसए के सिटीजन्स जो कि इंडिया के लिए खालिस्तानी आतंकवादी था उसके डेथ पे काफ़ी ज़्यादा हू एंड क्राई किया गया था। तो नाउ सी देखने वाली बात होगी कि इंडिया का क्या अप्रोच होगा और कैसे इस मैटर को शांत किया जाएगा, कैसे इंडियन स्टूडेंट जिनकी डेथ हो गई है उनके साथ जस्टिस होगा। नाउ हम बात करेंगे नेक्स्ट न्यूज़ की जो कि है गवर्नमेंट के द्वारा वाइट पेपर जारी करने वाली न्यूज़। दस साल में एनडीए गवर्नमेंट ने क्या किया है एंड यूपीए गवर्नमेंट दस साल पहले क्या कर रही थी, क्या इकोनॉमिकल क्राइसिस हुए उनके टाइम पीरियड में, किस तरह की चीज़ें हुई उसको डिस्कस किया जाएगा। जो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री है उन्होंने अपने बजट के टाइम पे ये हिंट कर दिया था कि they will bring a white paper. देखिए वाइट पेपर एक तरह का ना ऐसा पेपर होता है जो किसी स्पेसिफिक फील्ड में बहुत ही रिसर्च करके ऑथेंटिक बहुत ही ऑथेंटिक सोर्स के द्वारा किसी भी मैटर पे गवर्नमेंट ला सकती है, किसी भी मैटर पे ला सकती है। कोई स्पेसिफिकली नहीं है कि एक इकोनॉमी के ही मैटर पे वाइट पेपर आएगा, किसी भी मैटर पे वाइट पेपर जारी किया जा सकता है। तो वाइट पेपर के माध्यम से गवर्नमेंट जो है वो अपने दस साल के अचीवमेंट्स बताने वाली है और साइड बाय साइड ये बताने वाली है कि जो जो यूपीए गवर्नमेंट थी उन्होंने कैसे 10 साल में बारहवें नंबर की इकोनॉमी को सिर्फ शिफ्ट कर पाए इलेवेंथ नंबर की इकोनॉमी पे, वाइल जो एनडीए गवर्नमेंट है, बीजेपी लेड गवर्नमेंट है, उनके द्वारा 10 साल के अंदर ग्यारहवें नंबर की जो अर्थव्यवस्था थी उसको उठा करके पाँचवें नंबर की अर्थव्यवस्था कर दी गई है। नाउ तो ये सब जो चीज़ें हैं, किस तरह की पॉलिसी पैरालिसिस थी यूपीए के टाइम पे, किस तरह किस तरीके से मतलब जो अर्थशास्त्री थे उस टाइम पे, जो एडवाइज़र थे या जो मिनिस्टर्स थे या जो होल एंड जो पूरी बॉडी जो काम करी थी, जो पूरा तंत्र काम कर रहा था, वो इकोनॉमिकली कितना वाइब्रेंट था, गवर्नमेंट कितनी सोचती थी देश के ग्रोथ के लिए, उस पर डिस्कशन होगा। तो शॉर्ट टाइम अब शॉर्ट टाइम हम ये भी समझ सकते हैं कि ये तो वाइट पेपर है, इसमें जो भी चीज़ें होंगी वो बिल्कुल ही पॉलिटिकली है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है, but knowledge point point of view से हमें समझना चाहिए कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके से काम कर रही है और किन के टाइम में क्या डेवलपमेंट हुआ, बिकॉज़ इनके द्वारा जो स्टेप्स लिया जाता है वो हमारे कंट्री का फ्यूचर और इनडायरेक्टली और डायरेक्टली हमारा फ्यूचर तय करता है। तो being a citizen we should know each and everything कि गवर्नमेंट क्या कर रही है। नाउ इसी के रिप्लाई में ऑब्वियस सी बात है, अगर बीजेपी लेड गवर्नमेंट, जो कि चुनाव स्टार्ट होने वाला है हमारे यहाँ, तो बीजेपी लेड गवर्नमेंट अगर वाइट पेपर जारी करेगी तो व्हाट कांग्रेस विल डू, तो वो ऑब्वियस सी बात है समथिंग कुछ अपोजिट करेंगे, तो that would be the black paper. तो इनके द्वारा ब्लैक पेपर जारी किया गया जिसमें दस साल इन्होंने बताया कि काफ़ी ज़्यादा बीजेपी गवर्नमेंट ने अन्याय किया है। तो एक तरह से पॉलिटिकल ड्रामा चल रहा है हमारे यहाँ। कई सारे राज्यों में पॉलिटिकल ड्रामा देखा जा रहा है, जैसे झारखंड में पॉलिटिकल ड्रामा चल रहा है, लैंड स्कीम हुआ, उसके बाद किस तरीके से अलग अलग कनेक्शन निकल के आ रहे हैं, तो जो सीएम है उनकी गिरफ्तारी हो रही है, तो फिर वहाँ पे ये बताया जा रहा है कि S C S T C M है इसलिए गिरफ्तारी हो रही है ना, केजरीवाल का इशू है। तो हमारे देश के अंदर मतलब पॉलिटिकल ड्रामा एकदम मतलब जो डिग्री है ना बहुत हाई लेवल टेम्परेचर है, पॉलिटिकल ड्रामा बहुत ही हाई लेवल पॉलिटिकल ड्रामा हमारे देश के अंदर होते आया है, जो कि समटाइम इंटरेस्टिंग भी होता है और पैनिक भी होता है। ना बात करेंगे वाइट पेपर के बारे में कि वाइट पेपर बेसिकली कहाँ से ये कंसेप्ट इंडिया के अंदर आया। एज we know कि हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स का शासन था, तो ब्रिटेन के द्वारा नाइनटीन ट्वेंटीज़ में पेपर जारी किया गया था जिसे कहते थे पोजीशन पेपर और इंडस्ट्री रिपोर्ट, जो कि पब्लिश की जाती थी डिपार्टमेंट के द्वारा यूके गवर्नमेंट को बताने के लिए, समझाने के लिए, राइट। तो यही जो पोजीशन पेपर था यही 1992 में, ठीक है, यानी उस 1922 में यही चेंज हो गया, 1922 में यही चेंज हो गया और इसी को वाइट पेपर कहा जाता है। और समटाइम्स इसे चर्चिल वाइट पेपर कहते हैं because Churchill के टाइम पीरियड में ये आया था, राइट। तो इसे चर्चिल वाइट पेपर कहते हैं। एंड जब भारत आज़ाद हो गया तो गवर्नमेंट जब अपना राजपत्र जारी करती है, गैजेट्स जारी करती है, तो अलग-अलग कलर में जारी करके अलग-अलग उसका मैसेज होता है। वाइट पेपर जो होता है वो गवर्नमेंट का एक बहुत ही ऑथेंटिक रिसर्च्ड और बहुत ही मतलब, अ, मतलब क्या बोल सकते हैं कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स एविडेंस के साथ किसी भी फील्ड में भारत सरकार रखती है, that is a white paper, जिसके बहुत ज़्यादा गहन मायने होते हैं। नाउ यहाँ पे हम देखेंगे कि यूएसए के अंदर या वर्ल्ड के अंदर या इंडिया के अंदर अलग-अलग कलर बुक का क्या मतलब निकाला जाता है। देखिए, जिस तरीके से वाइट पेपर है वैसे ही ग्रीन पेपर होता है। तो ग्रीन पेपर एक कंसल्टिव डॉक्यूमेंट्स होता है, वो किसी बहुत मतलब ऑथेंटिक सोर्स के साथ या फाइनल पेपर नहीं होता किसी भी मुद्दे पे, मतलब वो नॉर्मल कन्वर्सेशन कंसल्ट, जैसे आप किसी डॉक्टर से किसी मुद्दे पे कंसल्ट किए और उसके लिए आपने कुछ जो है वहाँ का जो भी डिस्कशन था उसके लिए आपने पब्लिश किया paper, that would be the green paper, मतलब ऑथेंटिसिटी या फाइनलाइज उसमें कुछ भी नहीं हो सकता है। रेड बुक होता है, रेड पेपर जो है बहुत ही ख़तरनाक चीज़ों के लिए होता है, जैसे लाइक एग्जांपल जैसे प्रैंक करना हो तो घोस्ट के लिए बताना हो तो रेड पेपर यूज़ कर लेते हैं। तो रेड पेपर यूज़ नहीं होता है in general, red book use होता है जो यूके में बजट रिप्रेजेंट करने के लिए, बजट का जो हाईलाइट्स होता है रिप्रेजेंट करने के लिए रेड बुक टर्म यूज़ करते हैं, काउंसलर के द्वारा जो रेड बजट यूज़ किया जाता है। नाउ वहीं पे यूके के अंदर रेड वाइट पेपर जो होता है, जिसे जिसमें टैक्स का टैक्स कैसा रहेगा या एक्सपेंडिंग पॉलिसी कैसी रहेगी गवर्नमेंट की, उसे रिप्रेजेंट किया जाता है वाइट पेपर के द्वारा, राइट। तो एक तरह का फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी होता है यूके के अंदर वाइट पेपर। अभी इंडिया में क्या जारी हो रहा है? वाइट पेपर। किस मुद्दे पे जारी हो रहा है? इकोनॉमिकली मुद्दे पे कि गवर्नमेंट ने किस तरह से पॉलिसी पैरालिसिस के थ्रू इंडिया की इकोनॉमी को ग्रोथ करने से रोका, राइट। कौन सी गवर्नमेंट ने? पिछली गवर्नमेंट ने। तो ये इकोनॉमी के मुद्दे पे आ रहा है, वाइट पेपर आ रहा है। तो ये सिमिलरली हम लोग यूएसए के फुटप्रिंट को फॉलो कर रहे हैं इस बात, इस पॉइंट पे। नाउ रेड बुक के बारे में हमने देखा, हमने जो है वाइट पेपर के बारे में देखा, हमने ग्रीन पेपर के बारे में देखा। नाउ ब्लू पेपर क्या होता है? तो blue paper technical specific specification of technology, कोई भी टेक्नोलॉजी है उसके अंदर क्या टेक्निकल पॉइंट्स आ रहे हैं उसको बताने के लिए ब्लू पेपर का यूज़ किया जाता है। मतलब एक तरह से जो भी इक्विपमेंट्स लगते हैं किसी भी टेक्नोलॉजी के अंदर उसको जो डॉक्यूमेंट किया जाता है that is a blue paper, right. Now दूसरा नेक्स्ट जो है हमारा वो है येलो पेपर। तो येलो पेपर एक ऐसा डॉक्यूमेंट्स होता है जो रिसर्च कंटेंट किया होता है, किसी भी स्पेसिफिक चीज़ पे रिसर्च जो डॉक्यूमेंट्स होता है या रिसर्च करके जो डेटा आता है वो येलो पेपर में जो है आपकी पब्लिश किया जाता है। जैसे किसी एकेडमिक के लिए या किसी साइंटिफिक पर्पस से तो येलो पेपर जारी किया जाता है। तो इस तरीके से ये डिफरेंट डिफरेंट पेपर है। नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में एज सच क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। वाइट पेपर आप जान सकते हो, राइट, बट इस तरीके से ब्लू पेपर, ग्रीन पेपर बस आप नॉलेज के लिए रख सकते हैं, क्वेश्चंस आने की संभावनाएं कम होती हैं। नाउ हम बात करेंगे आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट पब्लिश की गई है, क्या कुछ इंपॉर्टेंट है। और ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है मॉनेटरी पॉलिसी के हाईलाइट्स को जानना, बिकॉज ये चुनाव से पहले का मॉनेटरी पॉलिसी एंड इसके बाद हम देखेंगे कि चुनाव अनाउंस हो जाएगा और उसके बाद फिर बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट के ऊपर क्वेश्चनरीज नहीं रहेगी। फिर चुनाव के बाद जब न्यू गवर्नमेंट आएंगी फिर वहाँ से नेक्स्ट काम का स्टार्ट होगा। तो एक तरह से हम कहेंगे कि प्रीवियस काम का और लास्ट चुनाव से पहले जैसे भी इंटरिम बजट आ चुका है, राइट, और जो कुछ भी काम हुआ है गवर्नमेंट चुनाव से पहले क्या कर रही है, बैंकों की क्या स्थिति है, वो समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी भी हमने देखा है कि इस रिपोर्ट के तहत जो रेपो रेट है उसमें बदलाव नहीं किया गया, 6.5 अभी भी है, जो कि काफ़ी लंबे समय से 6.5 चल रही रेपो रेट। जैसे कि 2023 में फैब के महीने में रेपो रेट 6.25 हुई थी, उसके बाद से ये पांचवी बार है कि रेपो रेट 6.5 है। नाउ यहाँ पे जो फिस्कल कंसोलिडेशन है स्पेसिफिकली डोमेस्टिक एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में वो बढ़ा है, बताया गया। फिस्कल कंसोलिडेशन क्या होता है, इस टर्म्स को समझिए। फिस्कल कंसोलिडेशन एक ऐसा अ, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया स्टेप्स होता है या इस तरह की मॉनेटरी या रेवेन्यू ग्रोथ होता है जो प्रीवियसली जो कर्ज हुए हैं, जो डेफिशिएंट हुआ है या जो डेट क्रिएट हुआ है उसकी भरपाई की जाए। तो एक तरह से आप पैसा उगाही करते हैं और जो पिछला कर्ज है उसको ख़त्म करते हैं। तो इसको समझ, इसको सूचित करने के लिए जो वर्ड यूज़ किया जाता है that is a fiscal consolidation, जो कि एग्रीकल्चर डोमेस्टिक एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा हुआ है और इसके कारण जो इन्फ्लेशन रेट है वो नहीं बढ़ा है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर गवर्नमेंट जो है, अ, कर्ज को ख़त्म करेगी, डेफिशिएंट को ख़त्म करेगी, यानी मार्केट में मनी फ्लो होगा, तो ऑब्वियस सी बात है इन्फ्लेशन जो है, अ, वो निगेटिव तौर पे वर्क नहीं करेगा। ना यहाँ पे हम देखेंगे कि, अ, जो बैलेंस शीट है बैंकों की वो भी अच्छी हुई है, क्योंकि डेट पे काम किया जा रहा है, कर्ज पे काम किया जा रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है जो बैंकों की बैलेंस शीट है वो अच्छी हो गई। जब बैंकों का बैलेंस शीट अच्छा रहता है तो बैंकों के अंदर इन्वेस्टमेंट, कंट्री के अंदर वर्क, डेवलपमेंट का काम जो होते रहता है वो होते रहता है, कंटिन्यूअसली होते रहता है। तो ये एक, अ, सॉर्ट ऑफ कह सकते हैं कि आरबीआई का एक अच्छा इनिशिएटिव है for the time being Covid के बाद से।
नाउ आरबीआई ने जो है फोरकास्ट किया है ग्रोथ रेट, वो है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार पचास, सॉरी, दो हज़ार पच्चीस के लिए, that is a seven percent. Quarter one में जो ग्रोथ होने वाला सेवन पॉइंट टू, क्वार्टर टू में ग्रोथ six point eight, quarter three में सेवन परसेंट और क्वार्टर फोर में सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट। और ओवरऑल जो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार पच्चीस है उसके लिए जो प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट है वो सेवन परसेंट है। आपके दिमाग में एक प्रश्न आता होगा कि कंटिन्यूसली सेवन परसेंट ही हमारा ग्रोथ क्यों रहता है? तो कभी इकोनॉमी से रिलेटेड हम एक अलग से डिस्कशन करेंगे वीडियो, जिसमें और टर्मोलॉजी को डिस्कशन करेंगे, आरबीआई की क्या-क्या विशेष पॉलिसीज़ रही हैं या हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री की क्या पॉलिसीज़ रही हैं, वहाँ पे इन चीज़ों को हम लोग डिस्कस करके डिस्कस करेंगे। नाउ आरबीआई ने इन्फ्लेशन फोरकास्ट किया है, यानी जो इन्फ्लेशन होगा यानी महंगाई हमारी कितनी होगी, तो हेडलाइन इन्फ्लेशन 5.5% होगी जो है 2000 बताया गया अप्रैल 2023 से दिसंबर 2023 तक, एंड 6.7% जो है लास्टली रही थी। ठीक है, तो कहने का मतलब हेड, हेडलाइन इन्फ्लेशन के लिए फोरकास्टिंग अभी 5.5% ही प्रेडिक्टेड है। हेडलाइन इन्फ्लेशन एक तरह से क्या होता है, टोटल इन्फ्लेशन है ना, जिसमें फूड्स से लेकर के एनर्जी, ईच एंड एवरी चीज़ जो होते हैं उसमें काउंटेड होते हैं। तो वो एक एग्रीगेटेड यानी ऐड किया हुआ टोटल सम होता है हर तरह की जो भी सर्विसेज आप यूज़ कर रहे हैं, तो वो हेडलाइन इन्फ्लेशन होता है। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन यानी कि हर चीज़ों पे जो महंगाई होगी कितनी होगी, 5.5% के हिसाब से होगी। सीपीआई इन्फ्लेशन, सीपीआई इन्फ्लेशन क्या होता है, जैसे कि एनर्जी को छोड़ दिया जाए, जैसे पेट्रोलियम वगैरह को छोड़ दिया जाए, तो हर तरह की चीज़ जैसे आप ट्रांसपोर्टेशन का जो कॉस्ट हो गया, एजुकेशन कॉस्ट हो गया, हेल्थ कॉस्ट हो गया, ठीक है, fooding, living, each and every चीज़ का जो कॉस्ट हो जाता है वो आपका CPI inflation, consumer price index, ठीक है। तो सीपीआई इन्फ्लेशन फोरकास्ट किया गया है जो कि आपकी है 5% से 5.2% के आसपास 2024 अप्रैल जून तक रहेगी, और उसके बाद का फोरकास्टिंग है अलग-अलग टाइम पीरियड के लिए। तो बाय एंड लार्ज हम लोग देखेंगे कि जनवरी और मार्च 2025 के बीच में सीपीआई इन्फ्लेशन 4.7% होने वाला है। नाउ अभी 4.7% होने वाला है अपकमिंग ईयर में, और अभी हम देखेंगे कि 5 से 5.2 के बीच में सीपीआई इन्फ्लेशन रहेगी। देखिए सीपीआई इन्फ्लेशन और हेडलाइन इन्फ्लेशन में डिफरेंसेस होता है। सीपीआई इन्फ्लेशन के ऊपर हेडलाइन इन्फ्लेशन जो है डिपेंड करता है, राइट। हेडलाइन इन्फ्लेशन एग्रीगेटेड होता है, टोटल होता है, वाइल जो सीपीआई होता है वो हम किसी भी समय निकाल सकते हैं, विद इन अ वीक निकाल सकते हैं, मंथ निकाल सकते हैं, ईयर निकाल सकते हैं, राइट। तो ये एक जो है यहाँ पर डिफरेंसेस है, इसे हमें समझना होगा। नाउ जो लिक्विडिटी मेजर्स है, यानी कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है हमारी, वो कैसे लिक्विडिटी जो है शिफ्ट कर रही है उसे देखने का भी काम करती है। मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर सारे काम किए जाते हैं, बैंकों का, इकोनॉमी का क्या हाल है। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि जो पोटेंशियल लिक्विडिटी है बैंकिंग सिस्टम का वो सरप्लस में है, मतलब बैंकों के पास इनफ अमाउंट में जो है वो पैसे हैं, राइट। तो सरप्लस में लिक्विडिटी है, यानी कि जो कैश मनी है, यानी कि जो कैश मनी है, यानी कैश में पैसा रखा हुआ या गोल्ड का जो हम कह सकते हैं बैंकों के पास है, राइट, तो ये सरप्लस में है। नाउ दूसरी जो पॉइंट रखी गई है वो है ट्रेजरी से संबंधित। तो ऑब्वियस सी बात है ट्रेजरी काफ़ी अच्छी है। इनफैक्ट इंडिया के अंदर जो फॉरेन एक्सचेंज है वो फरवरी दो दो तारीख तक, यानी 2024, यानी कि कुछ दिनों पहले तक जो आ, हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज है वो 622.5 बिलियन डॉलर का है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। ना यहाँ पे हम देखेंगे कि जो हमारे रिटेल एमएसएमई जो हैं उनको भी स्पेसिफिकली लोन दिया जा रहा है सो that कि स्ट्रेंथन किया जाए इकोनॉमी एक्टिविटीज़ को ग्राउंड लेवल पे। तो एमएसएमई या रिटेल लोन आरबीआई अच्छे से दिए जा रही है, राइट। नाउ यहाँ पे डिजिटल ट्रांजैक्शन के थ्रू ट्रांसपेरेंसी आई है सिस्टम के अंदर, जिससे बैंकिंग जो मतलब बैंकिंग के लिए जो स्टेप्स लिए जाते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मैनर पे जो है अपना कार्य कर रहे हैं, जिसके रिज़ल्ट हमारे सामने हैं। इनफैक्ट आरबीआई ने ये भी बताया कि बहुत विशेष तौर पे एडिशनल फैक्टर जो होता है ऑथेंटिकेशंस का, जैसे कि वन टाइम पासवर्ड का जो मैसेज जाता है, तो उसके लिए आरबीआई के द्वारा कोई विशेष स्टेप नहीं लिया गया, बट जो पेमेंट सिस्टम बैंक्स हैं या जो अदर बैंक्स हैं वो अपने एंड पे ही इनिशिएटिव लेकर के इसको भी फॉर्मुलेट कर रहे हैं। तो आरबीआई ने ये बताया कि आने वाले समय में वो इसके लिए भी कुछ बेहतरीन वर्क करेंगे, क्योंकि फ्रॉड ज़्यादा होते हैं तो कुछ और रॉबस्ट स्टेप्स लेने चाहिए। नाउ यहाँ पे हमने हमें देखना है कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म इस्टेब्लिश किया गया 2018 में ही आरबीआई के द्वारा, जिससे फाइनेंशियल सिस्टम में रेगुलेशन का काम और अच्छे से होने लगा। जैसे लोन लेने के लिए अब आपको कंप्यूटर जितना बताएगा, यानी कि जैसे बैंक वाले होते बोलते हैं कि लोन जो है आपको आपकी कैपेसिटी के हिसाब से मिलेगा, आपका सिबिल देख के मिलेगा, तो सिबिल चेक करके इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से आपकी जो है योग्यता तय हो जाती है। तो इस तरीके से बहुत सारे फ्रॉड होने से बच जाते हैं, बैंकों का लोन बैड लोन होने में हो, होने से बच जाता है। तो इस तरीके से बैंकों का बैलेंस शीट, बैंकों का ग्रोथ काफ़ी अच्छा होता है। इनफैक्ट जो आरबीआई है उनका कहना है कि मैक्रो इकोनॉमी और जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है उसके लिए आरबीआई जो है टाइम टू टाइम पॉलिसीज़ बना करके इनको जो है स्ट्रॉन्ग करती रहेगी। और अभी रिसेंटली जो पेमेंट पेटीएम बैंक का जो इश्यूज़ हुआ क्रिएट, तो उसके लिए उन्होंने बताया है कि जो कोई भी बॉडी फाइनेंशियली ग्राउंड पे काम कर रही होगी, चाहे वो आरबीआई के अंडर एज अ बैंक हो या नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो, उनको आरबीआई के जो रूल्स हैं, जो नॉर्म्स हैं, उनको परसिस्टेंटली फॉलो करना होगा। अगर किसी भी हाल में आप रूल को कॉम्प्लाई नहीं करते हैं तो फिर आपको इस तरह की सिचुएशन से गुजरना होगा। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको लास्टली बताया था कि आरबीआई की गाइडलाइंस के हिसाब से कोई भी केवाईसी नॉर्म का वॉयलेशन नहीं कर सकता, बट हमने ये देखा था कि पेटीएम ने अपना ये जो नॉर्म्स है केवाईसी का, इससे इसमें कॉम्प्रोमाइज़ किया था, चाइनीज़ कंपनी के साथ डेटा शेयरिंग का मैटर सामने आया था। ना हम बात करेंगे आदि महोत्सव जो कि सेलिब्रेट किया जा रहा है 10 फरवरी से 18 फरवरी 2024, राइट। और ये आ, पूरे देश भर में जितने भी आदिवासी हैं या जितने भी आ, हमारे पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल्स ग्रुप्स हैं, उनके द्वारा जो कुछ भी हैंड मेकिंग, हैंड क्राफ्ट बनाया जाता है उसको यहाँ पे शोकेस किया जाता है। ये जो मेला है ये लगाया जा रहा है Dhyanchand, major Dhyanchand national stadium new Delhi में, राइट। और इसको इनोग्रेट करेंगे हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। आदिवासी महोत्सव 2024 ऑर्गेनाइज होने जा रहा है। ये जो ऑर्गेनाइज होता है एक हमारी बॉडी है जो ट्राइबल मिनिस्ट्री के अंदर आती है, टेरीफेड बोलते हैं, तो टेरीफेड के द्वारा ये किया जाता है। TRIFED is a tribal cooperative marketing development federation of India. 1987 में ये बॉडी बनी थी और ये अपने आप में एक तरह की स्टैट्यूटरी बॉडी है जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के अंदर आती है, राइट। और अदर्स जितने भी हमारी बिजनेस मतलब जो बहुत ही सॉलिड एक तरह से फेडरेशन है, राइट, वो सभी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। फॉर एग्जांपल इंडस्ट्री लीडर जैसे एसोचेम हो गया, चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ठीक है, and Indian industry confederation, right, फिर दिल्ली के जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो पर्सनस हो गए, चेयरपर्सन्स हो गए, फिक्की हो गए, तो ये सभी जो बड़े-बड़े हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल ग्रुप्स हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे, चाहे वो गवर्नमेंटल हो या नॉन गवर्नमेंटल, राइट। तो ये था इम्पोर्टेंट आज का न्यूज़। Thank.